आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ही एक मात्र ऐसे यूट्यूब चैनल पे जहां पे आपको परम गुप्त और बहुत ही सक्तिसाली प्रचंड उपाय और प्रयोग बताते हैं आज मैं आपको एक बहुत ही सक्तिसाली वशी करन करने के लिए गुप्त मंत्र बताऊंगा और इस मंत्र की सबसे ज़्यादा खास्यत बातिया है कि सिर्फ एक बार जाप करने से ही यह मंत्र प्रमान में सक्तियां उत्पन करती है और वह सक्ति जो व्यक्ति जाप कर रहा है अ आप यह समझ लीजिए कि जब इस मंत्र को करने का सोचेंगे और जाब करने के लिए बैठेंगे उसी च्छण से और उसी समय से आपका कारे सफाल होना सुरू हो जाएगा तो इस मंत्र को किसी को बताना नहीं है आपको नहीं किसी को सेर करना है परम गोपनी और गुप्त मंत्र है इस बीज मंत्र में इतनी ज़्यादा सक्ति है कि इन सक्तियों को सिर्फ और सिर्फ सही कार्यों के लिए प्रयोक कीजिएगा अर्थार साधी करना हो जिससे आप या फिर कोई भी शुब और पवित्र समय अर्थात खोली दिपावली या फूल किसी भी प्रकार से कोई मुहर्थ पढ़ रहा हो इन सभी समय में से कोई भी समय अगर इसमें से भी कोई समय आपको नहीं मिल पा रहा है और आपको परम आवश्चक है या मंत्र का प्रयोग अर् करते हैं सनिवार के दिन और समय रहेगा साम को छे से लेकर साड़े साथ के बीच सुर्यास्त के बीच मंत्र जाप करना है मंत्र जाप निरंतर आपको दस मिनट करना है मित्रो इसमे संख्या का कोई बंधन नहीं है और बस दस मिनट में अब जितना ज्यादा जाप हो सके करिए एक ही बार करना है और एक ही बार में आपको पूर्ण रुप से रिजल्ट मिल दागा तो मंत्र को ध्यान से सुनिए वह इस प्रकार है ओम त्रोम रोम हुम हुम बद्रे भायरवी अमुकी वशम क्लीम फट स्वाहा फिर से सुनी ओम त्रोम रोम हुम हुम बद्रे भायरवी अमुकी वशम क्लीम फट स्वाहा जहां पे आपने अमूकी सब्द सुना है उसमें इच्छित इस्त्री या पुरुस का नाम लेना है साथ में उसके फोटो को रख कर हिजाब करना है एक गिलास पीने का पानी रखिए एक चीज हमेशा दिहान रखिएगा अमूकी सब्द हमेशा सिर्फ और सिर्फ इंगित करने के लिए होता है वहाँ पे आपको इस्त्री और पुरुस का नाम ही लेना है और यहाँ पे जो सकती है जो मा भहरीवी की सकती वह ब्रह्मान में एक ही बार आपका जाब करने से उत्पन्न हो जाएगी और वह आपकी मनो कामना जानकर आपके लिकारे करना शुरू कर देगी तो अगर आपको इस उपाय से संबंदिक कोई समस्य हो जो समझ में नहीं आया हो तो आप वार्ट्सप या मैसेज कर सकते हैं जो रंबर आपको डिस्पले में सो हो रहा है